आओ, चालिस दिवस ना पावन महापूरुस रण्ना जप्यग्यवां, गुरुदेवन ना प्रवचन्न रदयेंगम करिये, पन ते पहला सवने सद बुद्धी मडे, सवनु कल्यान थाए, सवुज्वल भविश्यना मार ग्यागडवदे, ते विदिवी भावना थी, एक गा प्रायत्री महामंत्र, आम भूर भूवाह स्वाह, तत्स वितुर्वारेन्यां, बर्गो देवस्य धीमाहि, धीयोयो नाह, प्रचोदयात् अखंड मंडलाकारं, व्याप्तम येन चराचरं, तत्पदंदर्शितम येन, तश्मे स्री गुरुवे नमां मात्रिवत लाल इत्रीच पित्रवत मार्गदर्शिका नमोस्तु गुरुषत्ताये स्रद्धा प्रग्यायुताचया अम गुरुषत्ताये नमा आवायामी स्थाप्यामी पुजियामी ध्यायामी ततो नमस्कारं करोमी ओम आयातु अरदे देवी त्रयक्षरे ब्रहमवादिनी गायत्रै छंद शामात ब्रहमयोनीर नमोस्तुते यादेवी शर्व भूतेश्यु मात्रु रुपेन संस्तिता नमस्तस्ये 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 नमो नमा ओम्स्री गायत्रिदैवे नमा ओम्स्री कुल्दैवी मा आज अठमों दिवस आठमा दिवस नु प्रवचन छे महाय एग्यो नु श्वरूप और उद्देश्या आज बारत और विश्वमा गणी जिग्याए अस्व में दिअग्यो थेई रहा छे बारतु अर्षमा ग्यान यग्यो बने अस्वो में धियग्यो नी परंपरा चालूँछे आ यग्यो सामाटे थायेचे एनि जाणकारी आपतु परंपु जे गुरुदेवनू अधभुत प्रवचन तारिक 31 सप्टेबर 118 तेर मां स्थांति कुझ मापवा मावि होतु आ यग्यो सूँचे यग्यो कोने के वाए एउँ दिव्य प्रवचन आओ एमनिज भासा मारा दयंगम करिये गायत्री मंत्र मारी साथे साथे बोलो ओंभुर्गो आश्वाह तस्तवेत्रवारे ज्यंभर्गो देवस्य धीमहि दियो यो नाः प्रचो दया मनुष्यना जीवनमा अनेक समस्याओ आवेचे विचा अर्वीनी मैकरी एनू समाधन करवानी रित्पण प्राचिन काड़ती चाले रहीचे एवक्ते सरकार पोतानू काम करती हती परंतु समाध सरकार पर आश्रितना आतो सरकार ने काम करवानी सीमा हती चोर डाको ने पकरवा देशना खत्रासा में सुरक्षा करवी जे करवेरा उग्रावामा आवता हता एमाथी प्रज्यत प्रजानी उन्नतीना काम करवा आटली सरकार नी फरजो हती प्रजाना विचारो पर भावनाव पर सरकार नू नियंत्रण नहतो तो अपचे कोनू नियंत्रण तो समाजनू नियंत्रण होएच विचारसीलो नू नियंत्रण होएच सुविचारो नो फेलावो करव आजना समाजना रित्री वाज घडवा अने एरी वाजने समाजमा प्रचलित करवा ए विचारसीलो नू काम छे आपनों समाज एवो छे कि जेमा गड़िये गड़िये विक्रूतियो वत्ती जायेच एनू समाधान 102 नी जरूरू भिधायेच सामाजिक प्रस्णोंना निराकरण माटे वारम वार भेगा थवू पडेच प्राचिन कारमा विचारसीलोन भेगा करवानी रितनू विचारोनी आपले करवानी रितनू समश्याओनू समाधान करवानी पदतिनू नाम यग्यो हतों एसमाई बे प्रकारना यग्यो थता हाता प्राचिन कार्मा यग्योंनों इतियास आप्र जोईये छिए तो बे प्रकारना मोटा यग्योंनु वरणन जुओ आमरेज एक इतियास से राज्चु यग्यनों राज्चु यग्यों के वा थता हता जेवो युदिस ठीरे करे होतो आस्वा में द्यग्यों के वा थता हता जेवा रामचंद्र जीना जमाना मत्या आता अस्वा में द्यग्यनों गोडों छोडीने यमने विचार सिलोने निमंत्र नाप कि तेमें बजा एक जग्याए भेगा थाओ अने एक बनो। एक बिजानु कहलों करो। हरी मलीने रहो। प्रेमथी रहो। शंगसकती कल यूगे। राजसु यग्य, राजनेती दिग्वी जैमाटे थता हाता, आरी ते मोटा मटा यग्य थोता हाता. त्याया बदा लोग को बेगात हता हता ने राजनाहित एक समस्याओ उपर शांस्करूत एक समस्याओ उपर आर्थीक तेमाज शुरक्षात्मख समस्याओ ना निराकरण माते विचारों इंदरनी अपले ठती हती सामुहिक यग्यों मां अगियार हजार जेकली मानव वेद नियावे अवा सामुहिक यग्यों मां ए वक्ते पन अगियार हजार जेकली मानव वेद नियावे अनि कहे के अगियार हजार कुंड बनावो अगियार हजार रसोडा खोलो अगियार हजार तवा आने ची पियालावो जो एकज रशोड़े खावा नू बनी सके बद्दा बेगा मडी ने समुह बोजन करी सके तो एकज जग्याई बदा बेगा मडी यग्ये केम न करी सके सामोहिक यग्ये केवी रिते थाई जेवी रिते आपने बद्दा बेगा मडी 108 कुंडी यग्य जेवा मोटा आयो जेनों करियेची एक पचे एक थाली मां बदा बेस्ता रहेचे परिक्रमा करता रहेचे एक पचे एक पाडी मां बदा बेस्ता रहेचे परिक्रमा करता रहेचे जैगोश बोलता रहेचे सामुहिकतानी मजापन आवेचे सगोडतापन मड़ेचे अने व्यवस्थापन मड़ी रहेचे राजशु यग्य तथा आसों में यग्य सामुही कज होएचे एमा आवन मुख्याचे अने ए जमानामा आवन कर्यावगर कोई भोजन पन करतो ना आतो आवन कर्वूं ए आपनू दैनिक कारेचे एवी रिते स्नान, भजन, भोजन, दैनिक कारेचे एवी जरिते गाहेत्री उपास्तनाने यग्य ए आपनू आध्यात्मिक नित्यकर्मचे अने होवूं जोई मोटा येगनो तो क्यारेक-क्यारेक थाएचे एमा गंबिर समस्याओनू समाधान, राजनितिक समस्याओनू समाधान करवा माटे चर्चाओ, सभाओ, योजाती हती एमा राजनितिग्नियों तथा समाज सास्त्रियों तथा समाज उपर प्रभुत्तों दरावता स्रेष्ट महापूरुसों भेगा थता हाता अने सामाजीक समस्याओ आर्थिक समस्याओ अने बिजी घणी बदी समस्याओ नुहडी मणी ने समाधान करता हाता एमा सरकार क्यारे अस्तक्षेप करती ना हती सरकारने काहेदानों अमल करवानों केवा मावतूं एकला माटे प्राचिनकार्मा राजकार्णियों और आश्ट्रिय विचार्वीमस माटे भेगा थता हाता। राजकियान दार्मिक सबाव पौन अवारनवार योजाती हैती। एनु नाम बाजपई यग्यां। बाजपई यग्यों माँ मोक्षनी बावनात्मक अने मननिया नैतिक तथा आध्यात्मिक जेपन समस्याओ हती। एना निराकरण माटे लोगो भेगा थता हाता। एमने आपने दार्मिक आयोजनों पन कही सकिये। आवा दार्मिक आयोजनों पन थता हाता। आयो जोनू नामज वाजपय यग्य हतो। प्राचिन काड़ना समयमा बे प्रकार्निया विशिष्ट यग्यों निपरंपरा जोवा मरती। एक वाजपय यग्य और बीजो राजशु यग्यों निपरंपरा। बाजपय यग्यनू समाज माटे बहु मोटू योगदान रहीूँँचे। समाज एक समस्याओनी खबर पड़ती नती। कारण के दर एक समस्या मानसीक और बावनात्मक रिते मानसों विक्रुत बनी जायेचे। अने एक समाज मा राजकारण मा आर्थेक सेत्र माने परिवार मा विक्रुत योग पैदा बने जे। बने जे। येना मूर व्यक्तिनी अंदर होईचे। एला व्यक्तिना चिंतन चरित्र अने आध्यात्म सबंदी समस्याओना निराकरण मातेज आप बाजपई यग्यो थता हाता। बाजपई यग्यो बाजपई नी सभाव नकीश थड़ेज थती हती। खास करने कुम्ब मेडा इना मातेज भरवामा आउता हाता। कुम्ब मेडा माँ दार्मिक लोको जावता हाता। अने आ कुम्ब मेडा जुदा जुदा स्थड़े भराता। येथी दरेक समाजने पोतानी समस्याओ करवान अउसर मड़तो। अड़ी त्रण वर्षे कुम्ब मेडा भराता। येमा खासकरिने नासिक, उज्याइन, हरिद्वार अने अलाबाद मां कुम्ब मेडा भरायेचे। ये इंदुस्ताननों मुख्य भाग छे। आज बाजपई यग्यमा बुद्धिसाडी वर्ग बेगो थतो होतो। येमना ज्ञाननों आखा समाजने लाभ मडतो। यग्यमा आवन थतो, साथे साथे सत्संग औने कथापण थता आता। परंतो येमा मुख्य भाबत सामाजीक समस्याओ दूर करवानी साथे साथे। सामाजीक समस्याओ कई रिते दूर करवी। एना माटे आपने सूप करी से किये एनी चर्चा विचारना थती हती ते हती आप पूरस चरणमा तमें आव्याच बेठाच एकले के बाजपे येग्यमा तमें भागिली दोचे एमाउं तमने बाजपे येग्यनों सामाजीक स्वरुक बताऊ आई छूच आज इना युगनी स आमाजीक समस्याओ केकली बदी छे जेवी के आर्थिक समस्या दहेजीनी समस्या व्यसंगनी समस्या दारू जुगार जेवी समस्या गुना खोरी अने गुना खोरी जेवी अनेक समस्याओ समाज माँ छे जेमा ब्रस्ताजार पणावी जाये छे येनू एक कज मूर छे अने प्राचिन काड़नी सामाजिक समस्याना समाधान आजनी स्थिती मकाम नथी लागता। दहेजनी समस्याना उकेल बदीज सम्रुत्यों धर्मग्रंथों मां सोधीशों तो नई मड़े। कारणके जमाना मां दहेजनी प्रथाज नहती। ये आजनी आधूनिक समस्याची। एनू समाधान पन आजनी परिष्थिती प्रमाने करूँ पर से। बाटपे यग्यना सामाजिक लाभ बतावें। अवे हो एनू नैतिक पासु पर बतावें। नैतिक पासु है छे के मनुष्यानी अंदर इमानदारी होवी जुए। आपने जे हवा माथी स्वास लईये छे। जे हवा स्वास मा लईये छे। एक सामुहिक संपती छे, आपने सुधवा लईये छिए अने उच्वास द्वारा गंद की रुपे बार फेंकिये छिए, जे सामुहिक संपती ने खराब करे छे, एने आपने जिशोच करवी पर से, ए आपने नईतिक फरजी छे, जे वायू मंदड ने आपने प्रदूशित क करियोंचे, ए वातावरण निशुध करवा माटेज, आपने आगडावू पर से, ए सामाजीक नियायने मर्यादा छे, क्या आपने समाज पासे ती जे लिदूचे, एना ची अनेक गणू करी, अने तेने पाच्वा पूपडे, आवी मनो वृत्तिनों विकास करवा माटे, आ यग्योंनी परंपर आओ चालेचे, यग्ये परंपर आओ ने आपने जिवित करवाई चीए चीए, तो एना माटे प्रसिक्षन पन जरूरीचे, एक प्रसिक्षन हूँ, एवू आपवा मागूचे, के दरेक व्यक्ति भोजन करती वक्ते, एवू विचारे, के वू मैनत करीने कमाई हूँ चूAP पण एमा बीजानों पन हक कर हेलो चे, मारा हेकला नो हक न थी, तो एमा कोनों कोनों हक छे, तमारा ख्यालती तमारी पतनी, भाई बहेन, माबाप, बजानों हक छे, व्यक्ति ने खाओं आपने इंसान चीए तेथी मानवता वादी विच्यार दाराने समाज मां प्रचलित करवा माटे दरेक व्यक्तिने समझावू पर से के तमारी महेनतना अनना दारामा घणा बदा नौक छे अनि ये अकदारों मां तमारा बाड़को तो भागिदार छे पर साथे साथे तमारा पाड़ोशी अतिथी पर भागिदार छे तम्हें तमारा बाड़कनी कारजी न रागता हो और जो ते दूर बढ़ बनी जाए तो ए गुनों ज़े तम्हें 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 तम् गई होतों, त्यास जही नोड़िया शुक कही होतों, एक ब्रामण, एक अठोबिया नो भूखिय होतों, नसीप जोके एने थोडु क अनाज मलियूं, जे मां थे एना कुटुमना सभ्यों ने एक एक रोतली मली सके, श्तरी पुरूस अने छोकरों, अने ये नी पुत्री नी चार रोकली बनावी अने खावा बेशता हाता त्या ब्रामने कईउं क्या मना खासो नहीं आपना करता वधारे वधारे दिवस्नों जो कोई बुख्यू होई तो आरोकली पर एणों अधिकार पहलो छे ब्रामने विचार करेओ क्यों अठ्वारी यानों बुख्यो छू पण कोई मारा करता पण वधारे बुख्यू होई तो आरोकली हूँ एने आपिस महा बारतनी कथा प्रमाने एक चांडार ते आवियो छे अने कईउंचे हूँ एक मैना नों बुख्यो छू एक चांडार ने ब्रामने पोताना भागनी रोटली आपि दिथी चांडारे कईउं मारू पेटा जूपन भरायू न थी ब्रामने पत्नी नी पूत्र नी एने पूत्री नी चारे जणानी रोटली एक चांडार ने खावा माटे आपि दिथी चांडारे जम्या पछी जा आ त्या एक नोड़ियो आरोटियो तो एनुँ अर्दू अंग सोनानु बनीगेजू। तमें समाज मां दरेकी वक्तिने समझावो कि तमें तमारामा मानवता पेदा करो। तमें अवन करो छो ए सारू छे परंतु पहला समस्याओनु निराकरन करो। ब्रामनों यग्ये करावेचे एनी पाचणनी भावना जूएचे अने पाचणनी भावना एचे के यग्ये करावनार अने करनार बन्ने मालदार बनी जाए। दिपत प्रक्टाविये छिये, हवन करिये छिये, पुजा उपासना करिये छिये, आ बदुं मात्र देवी देवताओने खुश करवा करिये छिये। परंतु भगवान ने खुश करवानू आपनी तरफ आकर्ष्वानू सिद्धो रस्तो ए आपनी इमानदारी छे आपनी जि भल्मन साईचे आएक एवु लोह चुम्बक छे के जिना आकर्षण नाई बड़ नालिदे देवताओ आपनी तरफ खेचाईने आवेज ए साचो रस साची कारे पदती अने वास्तविक्ता छे एक सत्य तमे जेकला इमानदार पने सारा मान सहतो असो तेकली जि देवताओ निक रूपा तमारा पर सवीशे स्रिते आपो आप वरस से एमना वर्दानों नी फुल जडी तमारा उपर वरस से भगवान अगनी अने विजडी से एमने साथे खोटा जडा करशो तो एवी लपडाक लगाऊ से कि हता न अता थाई जेसो अमे पन यग्य करिये छिए पर भगवान ने फोसलावा माटे नती करता मानस नियांदर नो रहेलो देवातमा सुई गयो छे एने जगारवा माटे अमे यग्य करिये छिए मानस ने सुशुप्त अवास्ता माथी जागरूत करवा माटे आगला वर्षो मा एक आंदोलन सरू करवा ना चिये अने ये आंदोलन से बलिवैश्य यग्ये तमने गायत्री महमंत्र नित्रण माड़ा जप्वानू कई उतो चालिस आनो पाठ करवा अने मंत्रले एकन नू कई उतो आज वात में हवे दरेक घरेक घर दरेक व्यक्ति जन जन पासे करावाई चिये चिये दरेक ना गेर रोज नियमित बलिवैश्य यग्ये थवोच जुई एने नित्यकर्म मां स्थान मड़ूच जुई नित्यकर्म सुचे ए गणा लोकोने खबर ज नथी संद्या कोने कहवा एपन गणा लोकोने जानता होता है दरेक नुशल्मानने खबर होये चे के नमाज कोने कहवाई जारे गणा इंद्यों हिंदूोंने संद्या सुचे एनो पण खबर नथी ते केवी रित्याने क्या रे थाई एनी पन खबर नथी मादेवने लोटो पानी चड़ावी तो बली वहिष्चे सूचे एनी खबरेज क्या थी हो है। मंत्र बोली ने ओछामा ओछी पांच आहुती आपवानी चे। आ बली वहिष्चे पाचणनी भावना आएचे के भोजन करता पहला आमें भगवानने जमाल्या पछीद प्रसात ग्रहान करिये चे। अने पचीद भोजन ग्रहन करूँ जुए। आपने जे कमाईये चीए एमा भगवाननों पहलो चे। आपीन पची खावूं आज देवत्तों निनिसानी चे। आ यग्णिय परंपरानों विस्तार थवोज जुए। आ यग्णिय परंपरानों फेलावो करवो ए आजना यूगनी बहु अगत्यनी जरूर्यात चे। सामाजिक समस्याओनों उके लाववानी साथे साथे वातावरणनी सुद्धी करवी वधारे जरूरीचे। वातावरणनी सुद्धी तरप लोकोनु ध्यानेज गयून थी। यग्य एक किम्ती चीजी चे। यग्य थी अनेक लाव थायेचे। यग्य थी सरेर निरोगी रहेचे। मानसिकने अध्यात्मिक स्वास्थे परपन एनो गणोसारो प्रभाव पडेचे। यग्य थी गर्णु वातावरण सुद्ध बनेचे। यग्य थी प्राणवान वर्षाद पडेचे। यग्य थी गर्णु वातावरण सुषन्सकारी बनेचे। जे रोज यग्य करे तेने डोक्टर पासे जवूँ पड़तू नथी। हरी द्वार मा ब्रह्मुवर्च शोध संस्थालनी स्थापना यग्य थितता लाबना संसोधन माटेच करवा मावीच। एमा रिशर्च करवा माटे मोटा-मोटा यंत्रोंनी जरुर पडेच। एमा माटे किम्ती यंत्रों और साधनोंनी खुब सारी व्यावस्था करीच। मानसना मगजने ओर खेतेवा यंत्रो, मगजनी स्थितिने पार्खी सकेतेवा यंत्रो, मगजनी स्थिति केवीज, मगजमा सुनू अलचल छे, एना फोटा खेंची सकेतेवा यंत्रो, रदैनी दरेक अरकतने जानी सकेतेवा यंत्र, चोड़ने जार पण यग्यननी शूं असर थायेचे एनू परिक्षण करना रा यंत्रो वाइरस ने बेक्तरिया उपर यग्यननी शूं असर थायेचे एना माटे ना यंत्रो आ यंत्रो पण मोगा चे पण आ बदू मारू आयो जिन्न थी मारा गुरु देवनू छे मारी रुषी सत्तानू छे आजनी समस्याओमा व्यक्तिना नैतिक, बौधिक अने सामाजीक जिवनमा गुषी गयेली विक्रुतियोना निवारण माते यग्य रामबाल इलाजी छे आवा अनेक कारणों नेलिदे यग्यवनू आयोजन अने विस्तार करियेशी तमें जोता आशो के केटला जडब्थी यग्यवनू प्रचार प्रसार छतो जायेश पहला एक कुंडी यग्यार कुंडी के 25 कुंडी यग्यो थता आता अवे मोटा मोटा आयो जनो थायेच अने बदा प्रांत ना कारे करताओ आ यग्यो पोता ना विश्तार मा करवाई छेच गुजरात ना लोको कहेचे के गुरुदेव अमे तमारा मोटा पुत्र छी आ यग्या अमनेज मडवो जोई एवी जरिते दरेक प्रांत ना मानसो यग ये कराववा माटे संकल प्ले छे आ विशिष्ट समय छे एमा आपने स्रेष्ट करमाने स्रेष्ट विचार बन्यनी मदद थी लोकोंने नवा भिबामा धारवा पडशे तोज समाज मा परिवर्त ना उशे आ सत्यूग ना अवतरणनो समय छे आव आ विशिष्ट समय मा जह आरदे आपने समक्ष अनेक प्रकारनी समस्या उभी छे एना माटे आ महापूरस्चरनों प्रारंब करवा मावयोचे तमार आमाथी बदीज व्यक्ती ओए आ महापूरस्चरनमा भाग लेवो जुई अने तमारी अंदर तमारी जवाबदारी पुर्ण करवी जुई गणिवार भक्तों नी कसोटी करेंचे अने जुए छे कि तमारामा सवुर्य साहस भक्ति अने आत्मग्णान केटलूंचे तमें केटला निष्ठावान छो गुरुजी तमारा यग्योपूरा थसे हाँ बेटा यग्योपूरा थाइक जेसे मथुरामा एक अजार कुंडी यग थयो हतो एमा चार लाख नी मेदनी आवियती आ चार लाख लोको पांच दिवस माटे रया आता पांच दिवस सुधे चार लाख मांसो ए भोजन करिऊ हतु भोजन ना चालिस लाख अने बिजी व्यवस्थाना दस लाख आ बदोज खर्च करवानी सक्ति ए प्रग्या उतार हुब्या नी चोगस लाख अने बिजी अने फार लाख रग्या आतार्य कारिया मेदनी और ने पेकर्च क्ति आ righteous अरे gw्यवस्थाना भोजल आम्या इना अश्यूस या सक्ति वार्ग्णा है तम्हें समय पर जागी गया एक खूब सारी वात चाहिए अने जो तम्हें समय पर न जागत तो काम तो थाइनेज रहे पड़ तम्हें स्रैना भागीदार ना बनी सकत आजादी प्राप्त करवा माटे जेवो 33 महीना जेल मराया हाता तेवो आजे 300 रुपिया पेंशन मिलवे अने स्वातंत्र सेनानीनु ताम्रपत्रले ने फरेची, बेटा अत्यारनो समय पने वोच्छे, तमेने चुकता नहीं, जो आ समय ने तमे ओडखीलो, भगवान नीच्छाने, भगवान ने महानताने समझीलो, तो गणुस जेम गिदने खिसकोलीने आपने वारमवार याद कर ये छिये, तेम तमने पन बदा याद करचे, गिदने खिसकोलीने, समय ने ओर खिली दो होतो, येम नामा हिम्मत हती, उत्चा हतो, भाव ना हती, तेथी तियो ओजरमर बनी गया, एज समय फरी थी अत्यारे आवी गयोचे, जो तमे इचो तो प्रग्यावतारना कारेमा मद द्रुप्थाई सेको, जो तमे इचो तो युग परिवर्तनना समय मा आगली हरोण मा चालना रिशेनमा तमारू नामनो दावी सेको जो, तोसुँँ आयग्योनों विश्तार भविश्यमा पन वद से, हाँ, आयग्योनों विश्तार खूब वद से, गायत्री माता गेर-गे थे थवा थेयों होशे, और आ नविनी करण मा गायत्री नी फिलोसोफी और यग्योनी कारे पदती नी मुख्य भूमी का रहे से, मान्सोर वेवहार केवो हो जुई, ए प्रेरणा आपन यग्यों माथी मर से, मनुष्य, व्यक्ती, समाज, राष्ट्र और विश्योनों चिन केवो हो जुई, आ बदिज प्रेरणा गायत्री मंत्र माथी, कि ये गणों प्राचिन छे, ए माथी मर से, आवे तमें एक काम करो, कि पहलाना और आलना यग्यों मा सो फरक छे, ए तमें सम्झो, पहलाना यग्यों मा पईशा मुख्य हता, आलना यग्यों मा जन सक्ती मुख काम चे, एक काम करवा माटे, तमने संकल पर उप्रे नाडा छेडी बांधी ने, अमें तमने गयर-गयर मुखली से, तमें गयर जाईने, पूरा उत्साह थी, अमारी टीम साथे काम कर जो, अमारी कमिती नहीं, टीम जोईएची, टीम एटले उत्साह, खेलारी ओनी एक टीम होईची, जे सुख दुख मा, अने अस्वार मुआ मा साथे जोईची, दस मार सोनी एक टीम अहीं ठी आओशे, एनी साथे तमें काम कर जो, तमारू काम सफ़ड थाशे, सफ़ड ना थाईँ, तो हूँ सफ़ड करे देश, तमें सफ़डतानी के निस्फडतानी चिन्ता नह अने जे कारे सोप्यों छे, ते कारे ने निस्था थी, भावना थी, अने तत्परता थी करशो, तमारी कसोटी, तमारी सफ़डता मा नहीं, परन्तु तमें केटले निस्था थी काम कर्यों छे, कामनी सफ़डता माटे, दोडा दोड करवामा जेकलो समय आप्यों, तेमा छे जो तमें निष्ठाती कारे करशो तो तमें धन्य बनी जेशो आईकनु महत्त्य पुर्ण कारे चे जे जोवामा भले नानू लागे चे गांधी जीना मिठाना सत्या ग्रहनी लोको आसी उडावता आता मजाग उडावता आता लोको कहता हाता के मिठाना सत्याग्रह दिश्टों स्वराज्या आउतु हसे, पड़ आपने जोयूं के मिठाना सत्याग्रहनी असर केवी थे यती, पजिस कुंड यग्यों निस्रंखला साधारल लागेचे, पड़े अगत्यनु दर्मानु स्ठान चे, जोवामाईनु स्वर बले नानु होय, परन्तो यनी शक्ति जवर जस्त चे, यनी असर मनुष्यना त्रणे शरिर उपर पड़ेचे, स्थूड, कारण ने स्थूड, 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 अनुष्ठान पूर्ण थसे। बगवाननी कुरुपानो लाभ मेडवो, गोवर्धन पर्वत उठावामा तमारी लाकरीनो टेको आपी पुन्यना भागिदार बनो, पुल बांदवाना कारेमा रेच वानर अने खिशकोलीनी भूमी का अधा करो, तमे तमारी फराज निष्टा पूर्वक उत्साहाथी अने नियमित बजाओ, तो तमे अने अत्या आनंद थसे, तमारो सायोग प्रसंशनी, तमारो कारे करवानों उत्साहाने निष्टा वदू, एटलू जो युग निर्माननों कार्य वेलू पूरू थसे, तमे बदा नसीबदार छो, क्या भगिरत कारेमा तमे भागले वाव्या, तमारो सवभाग्य, तमने घणू बदू आपे, एवी सुब कामना साथे, परमपिता परमात्माने प्राष्णा, ओम शान्ति ही, ओम शान्ति ही, ओम शान्ति ही. आ प्रवचन तारिक ओगण त्रिश्मी सप्टेबर ओगणी सो इठो तेर ना पायलूंँछे यग्ये सूँछे यग्ये नी परिभासा सूँछे एने साची रिते समझावानो गुरुदेवे प्रयत्ने करियोंछे और आ रुषी गुरुदेवनो प्रवचन रुषी चिन्तन चैनल लामाध्यम थी अपनी पासे विना मुल्ये पहुच्चू छे त्यारे आनो आपने फिलाओ करिये जन जन सुधी आयेग्ये पहुचे तेना माटे आ प्रवचन ने जन जन माँ गुरुप माँ